फ्रेंड्स, मैं अमरेंद्र सिंह आप सभी का अपने YouTube channel TipTop classes में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, पिछली वीडियोस में हम लोगों ने अकबर के बारे में पढ़ा, अकबर जो है लड़ाइयों के बारे में पढ़ा। अकबर ने जो है पहली लड़ाई जो लड़ी थी बैरम खां के साथ मिलकर लड़ी, लेकिन जो खुद पहली लड़ाई यानी अपने अंडर में रह के लड़ाई लड़ी थी वो मालवा पर लड़ाई थी बाज बहादुर के लिए। बाज बहादुर के साथ उसने लड़ी थी, बाज बहादुर उसमें हार गया था और जो है अकबर जीत जाता है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज के टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आप हमारी पुरानी वीडियोस को देखिएगा, उनको लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो आज स्टार्ट करते हैं। अकबर की दूसरी लड़ाई कौन सी थी? अकबर की दूसरी लड़ाई जौनपुर में विद्रोह चल रहा था और जौनपुर में जब विद्रोह हो रहा था और उस विद्रोह को दफन करके यानी कि उस विद्रोह को समाप्त करने के बाद चुनार पर अधिकार किया, चुनार पर अधिकार कर लिया। उसके बाद दूसरी लड़ाई ये लड़ी थी, चुनार पर अधिकार किया, जौनपुर में विद्रोह को ख़त्म कर दिया। और तीसरी लड़ाई जो थी जयपुर अधीनता। एक्चुअली ये लड़ाई जो है आमेर में लड़ाई लड़ी नहीं थी। आमेर, आमेर के शासक भारमल, आमेर के शासक भारमल ने खुद ही अधीनता स्वीकार कर ली थी अकबर की, ठीक है, खुद ही अधीनता अकबर की स्वीकार कर ली थी। और पंद्रह सौ बासठ में, पंद्रह सौ बासठ में खुद ही अकबर ने अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली भारमल ने। अकबर कहाँ जा रहा था? अकबर अजमेर जा रहा था और रास्ते में पड़ा जब आमेर, आमेर के शासक भारमल ने सोचा कि अकबर आ रहे हैं और हम पर आक्रमण कर देंगे। वो डर करके पहले ही जो है अपना जो है अधीनता स्वीकार कर लेते हैं अकबर की। फिर मेड़ता में अकबर मेड़ता निकलते हैं उधर से जाते समय, तो वहाँ जयमल, जयमल ने अपने आप को सरेंडर कर दिया, इन्होंने भी जो है अधीनता स्वीकार कर ली अकबर की पंद्रह सौ बासठ में ही। और भारमल, कहा जाता है कि भारमल पहला राजपूत शासक था। ये क्वेश्चन आता है कि पहला राजपूत शासक जिसने अकबर की अधीनता को स्वीकार किया, तो आपका आंसर हो जाएगा पहला राजपूत शासक जिसने अकबर की अधीनता स्वीकार किया वो भारमल था। और भारमल की बेटी ही तो हरखाबाई, मरियम उज्जैनी या जोधा, इनकी जो है भारमल की बेटी थी, इनकी शादी हुई थी अकबर से, अकबर से शादी हुई। और कहा जाता है कि क्वेश्चन आता है कि पहली मुगल राजपूत जो है विवाह कौन सा था, तो वो यही जोधा और अकबर का पह-, जो विवाह हुआ था वो पहला मुगल और राजपूत विवाह हुआ था। फिर आती है चौथे नंबर पे अकबर लड़ाई लड़ता है कहाँ का, गोंडवाना विजय। गोंडवाना विजय बहुत ज़्यादा चर्चित है क्योंकि रानी दुर्गावती का इतिहास, रानी दुर्गावती के इति-, विजय इतिहास से जुड़ा हुआ है गोंडवाना विजय। तो रानी दुर्गावती के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, रानी दुर्गावती थी कौन? तो रानी दुर्गावती थी प्रसिद्ध राजपूत चंदेल शासक कीरत राय। प्रसिद्ध राजपूत शासक कीरत राय के घर में जन्म हुआ था रानी दुर्गावती में। और कीरत राय जो वहाँ कहाँ के राज शासक थे, वो महोबा के शासक थे कीरत राय। और कीरत राय महोबा के शासक थे और महोबा के ही राठ नामक गांव में, महोबा के राठ नामक गांव में जन्म हुआ था रानी दुर्गावती का। कब हुआ था? पंद्रह सौ चौबीस ईस्वी में जन्म हुआ रानी दुर्गावती का, पंद्रह सौ चौबीस ईस्वी में जन्म हुआ। कहा जाता है कि रानी दुर्गावती का जन्म जो हुआ था वो दुर्गाष्टमी वाले दिन हुआ था। रानी दुर्गावती का जन्म दुर्गाष्टमी वाले दिन होने की वजह से ही उनका नाम रानी दुर्गावती पड़ा था। और रानी दुर्गावती जैसे जैसा ही नाम था वैसे नाम के अनुसार ही उनमें तेज, साहस, धैर्य, शौर्य और सुंदरता उनमें कूट कूट के भरी हुई थी। बहुत ज़्यादा उनमें सुंदरता थी और साहस, लड़ाइयाँ और ये सब वो ज़्यादा उसमें टैलेंट था इस चीज़ का। तो जिसकी वजह से जिसकी वजह से वो पूरे जो है भारत में प्रसिद्धि को प्राप्त करने लगी अपने धैर्य, साहस और अपनी सुंदरता की वजह से पूरे भारत में उनकी चर्चा का विषय बन गया। तो कहा जाता है कि इनके पिताजी फिर क्या करते हैं, इनके पिताजी ढूँढने लगते हैं इनके लिए योग्य वर, यानी कि योग्य वर ढूँढने लगते हैं। राजपूत राजकुमार जितने होते हैं उनमें सर्च करना स्टार्ट कर देते हैं कि सबसे बेहतर राजपूत राजकुमार कौन है, तो वो सर्च कर रहे होते हैं। लेकिन रानी दुर्गावती को किसी और से प्यार था, रानी दुर्गावती को किसी और से प्यार था। वो कौन था? वो गोंडवाना, गोंडवाना के राजकुमार दलपत शाह, गोंडवाना के राजकुमार दलपत शाह के साथ विवाह था, यानी प्यार था, वो उस पर मुग्ध थी और इन दोनों की प्रेम कहानी चल रही थी। लेकिन क्या है, कीरत राय नहीं मान रहे थे, कीरत राय नहीं मान रहे थे क्योंकि ये जो है वो लव मैरिज, लव मैरिज के खिलाफ थे। कीरत राय जी लव मैरिज के खिलाफ थे, इसलिए इन दोनों की शादी के लिए नहीं मान रहे थे। वो राजपूत घराने का ही राजकुमार देख रहे थे। लेकिन फिर क्या होता है कि दलपत शाह, दलपत शाह और कीरत राय महोबा के राजा शाह जो होते हैं, दलपत शाह और महोबा के राजा कीरत राय के बीच में युद्ध होता है। उस युद्ध में दलपत शाह जो है जीत जाता है, दलपत शाह जीत जाता है और महोबा के शासक हार जाते हैं। जिसके बाद महोबा के राजा ने, इनके यानी कि रानी दुर्गावती जी के पिताजी ने दलपत शाह के साथ रानी का विवाह कर दिया। रानी का विवाह होने के बाद दोनों रानी और दलपत शाह गोंडवाना में ही रहकर आराम से अपनी जिंदगी जीने लगे। आराम से जो है अपने गढ़मंडल में रह करके सुखपूर्वक अपना जीवन व्यतीत करने लगे। लेकिन उसी समय कुछ दिन बाद क्या होता है कि रानी दुर्गावती के रानी दुर्गावती के पिताजी की डेथ हो जाती है। रानी दुर्गावती के पिताजी की डेथ हो जाने के बाद क्या होता है कि अकबर रानी दुर्गावती के पिताजी कहाँ शासन कर रहे थे? कलिंजर और महोबा में शासन कर रहे होते हैं। तो उनके पिताजी की मृत्यु के बाद अकबर ने क्या किया, कलिंजर और महोबा में, कलिंजर और महोबा में अपना शासन स्थापित कर लेते हैं और खुद वहां पर राज करने लगते हैं। और उसके बाद क्या होता है, लेकिन कुछ ही क्या होता है कि कुछ ही दिन तक ये रहने लगते हैं। कुछ दिन के बाद ही क्या होता है, विवाह के एक साल बाद, लगभग विवाह होने के बाद दलपत शाह और रानी दुर्गावती की शादी होने के बाद लगभग एक साल के बाद उनके बेटा पैदा होता है। उसका नाम क्या होता है, वीर नारायण। वीर नारायण का जन्म हुआ। और जब वीर नारायण तीन साल का होता है, जब वीर नारायण तीन साल का ही हो पाता है, तभी क्या होता है कि दलपत शाह की मृत्यु हो जाती है। दलपत शाह रानी दुर्गावती के पिता यानी कि पति का, उनकी हस्बैंड की डेथ हो जाती है और वीर नारायण तीन साल का होता है। अब समझ लो रानी दुर्गावती के ऊपर कितना बड़ा पहाड़ टूट पड़ता है। अब रानी दुर्गावती लेकिन उससे घबराती नहीं है, फिर अच्छे से यानी कि अपने शासन को संभालने में लग जाती है और अपने बेटे को, अपने बेटे वीर नारायण को, अपने बेटे वीर नारायण को राजा बना देती है। राजा अपने बेटे वीर नारायण को बना देती है, जो सिर्फ तीन साल का होता है। तीन साल का होता है वीर नारायण, उसको राजा बना देती है और उसकी संरक्षिका के रूप में, उसके संरक्षिका के रूप में खुद बैठ जाती है। और मंत्री किसको, आधार सिंह को मंत्री बना देती है, आधार सिंह को मंत्री बना देती है। और रानी दुर्गावती बहुत अच्छे से ही अपना शासन चलाना स्टार्ट कर देती हैं। और क्या होता है, रानी की वीरता चतुराई से रानी इतने अच्छे से अपने शासन चला रही होती हैं, उनकी वीरता से बहुत ज़्यादा साहसी थी, उनकी चतुराई की वजह से पूरे उनके राज्य में जो है उनकी प्रसिद्धि फैलने लगी और राजनीतिक एकता उन्होंने स्थापित की अपने पूरे यानी कि गोंडवाना जगह पे। फिर क्या होता है कि गोंडवाना राज्य उनके जो है इतने ज़्यादा पराक्रम की वजह से, उनकी इतनी ज़्यादा मेहनत की वजह से गोंडवाना राज्य क्या होने लगा, एक शक्तिशाली एवं संपन्न राज्यों में गिना जाने लगा, एक शक्तिशाली और संपन्न राज्यों में गिना जाने लगा। जिससे क्या होता है कि अकबर को जब सारे यानी कि सारे विश्व में यानी कि पूरे इंडिया में लगभग विश्व में इनकी प्रसिद्धि जब फैलने लगती है रानी दुर्गावती की कि गोंडवाना इतनी छोटी जगह है, यानी कि बिल्कुल छोटी जगह गोंडवाना है, वहां पर जब शासन कर रही है तो इतनी ज़्यादा इनकी प्रसिद्धि फैल रही है। तो अकबर जब ये चीज़ें सुनता है, अकबर को बहुत ज़्यादा जो है गुस्सा आता है, यानी कि उसको देखने की या उनको पाने की उनकी लालसा जाग उठती है अकबर की। तो अकबर क्या करता है उनको पाने के लिए, उन, तो अकबर ने उनको पाने के लिए अपने एक सूबेदार अपने एक सूबेदार आसफ खां को, आसफ खां को भेजता है कहाँ, गोंडवाना की चढ़ाई पर, गोंडवाना राज्य को खत्म करने पर, अपने में मिलाने पर, क्योंकि अकबर नहीं चाहता था कि मुझसे भी ज्यादा कोई शक्तिशाली हो पाएगा, मुझसे भी ज्यादा कोई शक्तिशाली हो पाए, यानी कि और एक छोटी सी जगह की बताओ रानी दुर्गावती इतना ज्यादा जो है पराक्रमी, मुझसे ज्यादा उनकी वीरता की और चर्चे हो रहे हैं, मैं मुझसे ज्यादा, लेकिन अकबर को ये चीज़ खलने लगी थी, क्योंकि यार वो इतना बड़ा महान होकर के इतनी जगह राज कर रहा था, फिर भी उसकी इतनी प्रसिद्धि नहीं थी जितनी रानी दुर्गावती की थी, इसलिए गुस्सा हो जाता है और आसफ खां को भेज देता है गोंडवाना पर चढ़ाई करने के लिए। आसफ खां गोंडवाना पर जाता है और वो आसफ क्या सोच रहा होता है, यार रानी है, एक छोटी सी जागीरदार की रानी है, और ये जाते ही और कहाँ अकबर, कहाँ अकबर, अकबर के नाम से ही रानी जो है अपना जो है हथियार डाल देंगी। उसको लगता था कि हमको जो लड़ना पड़ेगा ही नहीं, हमको नहीं लड़ना पड़ेगा, मैं वहां पहुंचूंगा तुरंत रानी क्या है कि हमें अपना जो है हमारी दास्ता स्वीकार कर लेंगी और मेरे साथ अकबर के वहां आ जाएंगी। लेकिन रानी दुर्गावती ऐसा नहीं करती हैं, नहीं करती हैं और रानी दुर्गावती आसफ खां से लड़ाई करती है। फिर आगे जो है हम लोग देखते हैं आसफ खां को लग रहा था कि रानी जो है डर जाएंगी और हमारी जो है दास्ता स्वीकार कर लेंगी, लेकिन रानी को, रानी को खुद पे अपनी यानी कि अपनी क्षमता पे, अपनी सेना पे इतना ज़्यादा विश्वास था कि अकबर उसके सामने कुछ नहीं है। उसको बिल्कुल भी भय नहीं था कि अकबर इतना महान है, ये इसको महान बोला जाता है तो मुझसे ये जीत जाएगा। रानी सोचती थी जी बिल्कुल नहीं मुझसे जीत जा पाएगा। और रानी के, लेकिन रानी के मंत्री लोग उन्होंने भी मना किया कि रानी जी मत लड़िए, अकबर के सामने हम लोग जीत वैसे भी नहीं पाएंगे। रानी जो है फिर बोलती हैं अपने सेना को उत्साहित करने के लिए बोलती हैं कि कलंकित जीवन जीने की अपेक्षा शान से मर जाना ही बेहतर है। कि शान से मर जाना अच्छा है, कलंकित जीवन जीने की अपेक्षा शान से मर जाना है। और आसफ खां जैसे, आसफ खां जैसे साधारण सूबेदार के सामने झुकना लज्जा की बात है। बोलते कि इससे अच्छा कलंकित जीवन जीने से अच्छा है कि हम मर जाएं। और छोटे से एक छो-, आसफ खां अकबर का छोटा सूबेदार है, वो हम लोगों से लड़ने आ रहा है, अकबर तो नहीं आ रहा, तो उससे हम डर जाएं तो ये तो हमें बहुत शर्मनाक बात है कि हमारी इतनी बेहतर सेना होने की होने से भी मैं डर जाऊं। तो ठीक है, तो रानी क्या होती है, रानी जब इतना कुछ बताती है, फिर रानी आसफ खां सामने होता है अपनी सेना लिए, रानी फिर सैनिक के वेश में और अपने घोड़े पे सवार होकर निकलती हैं। जब वो पहन के पूरा ढाल वगैरह कृपाण हाथ में लेकर जब निकलती हैं तो आसफ खां के छक्के छूट जाते हैं, देख के वो भयभीत हो जाता है। और रानी जैसे निकलती हैं और रानी और उनके सैनिक उत्साहित होकर शत्रुओं को काटने लगते हैं। और रानी और उन, रानी ने अपने सैनिकों में इतना ज़्यादा आक्रोश भर दिया था, अपने उनको इतना ज़्यादा मोटिवेशन दे दिया था, मोटिवेट कर दिया कि वो अब सामने सेना कौन है, कोई भी हो सामने, उसको देख नहीं रहे थे, लगातार काटने में लगे हुए थे। और थोड़ी ही देर में देखते ही देखते जो है आसफ खां की पूरी सेना, अकबर की सेना जो है रानी दुर्गावती से, यानी कि उनकी छोटी सेना से एकदम हार गई, परास्त हो गई। और जैसे तैसे आसफ खां वहां से अपने प्राण बचाकर भागता है, वहां से प्राण बचाकर भागता है। तो लेकिन जब ये बात अकबर को पता चलती है, जब ये बात अकबर को पता चलती है कि आसफ खां मेरी सेना, मेरा सूबेदार जो है एक छोटे से गोंडवाना और भी एक महिला रानी से हार गई, तो वो बहुत ज़्यादा शर्मनाक अपने आप को बहुत लज्जित होता है, बहुत उसकी थू-थू होती है पूरे राज्य में कि एक इतना बड़ा अकबर महान जो है एक छोटे से, यानी एक छोटी सी रानी, छोटे सी जागीरदार की रानी, गोंडवाना की रानी से हार गया है। इस वजह से और ये तिलमिला उठता है अकबर, बहुत तिलमिलाता है कि मैं हार जाऊं यार, ये हो नहीं सकता, और इतनी जगह से मैंने इतनी राज्यों को जीत लिया है और मैं एक छोटे से रानी से हार गया, एक महिला से हार गया। इसलिए अकबर बहुत ज़्यादा परेशान था। अकबर एकदम तिलमिला उठा और चलता है फिर से रानी के खिलाफ युद्ध करने के लिए खुद निकलने निकलता है और स्टार्ट करता है। सबसे पहले खूब हाथी घोड़े अपनी, अब रानी को, रानी को हराने के लिए अकबर बहुत ही यानी अपनी पूरी व्यू रचना तैयार करता है, पूरी व्यू बनाता है और हाथी को, हाथियों को खूब ऐड करता है अपनी सेना में, हाथी, घोड़े, रथ और विदेशी तोपचियों को, बाहरी विदेशी तोपचियों को बुलाता है। देख रहे हैं अकबर को इतना बड़ा भय है, एक छोटी सी रानी, छोटी सी जागीरदार की रानी से इतना बड़ा भय, तो अकबर महान हुआ कि रानी महान हुई? आप देख रहे हैं अकबर महान है कि रानी महान हुई? तो मेरे हिसाब से तो रानी को महान होना चाहिए, जिसकी एक छोटी सी सेना से अकबर दहशत में इतनी बड़ी सेना से विदेश विदेशों से तोपचियों को बुला रहा है। देख रहे हैं विदेशों से तोपचियों को बुलाया और विदेश में जो अच्छे अच्छे सेनापति थे और जो भी यानी कि युद्ध पद्धतियां हैं वो सारी तैयार की, युद्ध पद्धतियों को सीखा, सिर्फ रानी को हराने के लिए युद्ध व्यूह तैयार किया। और अन्य बड़े राज्यों की निगाह, और क्योंकि अकबर इस बार कोई भी गलती नहीं करना चाहता था, अकबर इस बार कोई गलती नहीं करना चाहता था। बाई चांस अकबर अगर इस बार हार जाता ना, इस बार हार जाता, अकबर सोच रहा था अगर मैं इस बार हार गया तो हमारी पूरी राज्य में थू थू हो जाएगी, तो हर कोई जो है दिल्ली पर अधिकार करने के लिए आगे बढ़ेगा, सोचेगा कि एक रानी से हार गए, एक महिला से, एक छोटी सी रानी और राज्य की रानी और महिला से हार गए, तो कोई भी अकबर के ऊपर आकर के अकबर को हटा करके खुद अधिकार कर सकता है। इसलिए अकबर कोई भी इस बार गलती नहीं करना चाहता था। खूब बाहरी यानी कि अच्छे अच्छे सेनापति, घोड़े और व्यूह रचना अच्छी तैयार की, तोपखाने बनवाए, तोपची बुलवाए बाहर से। लेकिन क्या हुआ, इतनी सुसज्जित और अकबर की यानी कि अन्य बड़े राज्यों की निगाह अकबर पे थी और बड़े राज्य जो है अकबर को देख रहे थे कि अकबर हार गया तो वो जो है अकबर की सेना पे खुद भी हमला करके उस पर अधिकार कर लेंगे। लेकिन क्या होता है, इतनी सुसज्जित जब अकबर पहुंच जाता है युद्ध मैदान में, युद्ध मैदान में पहुंच गया और पूरी जो है अपनी सेना को यानी तैयार कर लिया। उसके बाद जब अकबर, रानी दुर्गावती के सैनिक देखते हैं कि अकबर की इतनी ज़्यादा सुसज्जित और इतने ज़्यादा सैनिक और इतने व्यूह रचना से ये लोग आए हैं, तो रानी दुर्गावती के सैनिकों ने दांतों तले उंगली दबा ली। ये सारी इतनी ज़्यादा व्यूह रचना देख करके रानी के जो है सैनिकों ने दांतों तले उंगली दबा ली, बोला कि अब रानी जी मुश्किल है। रानी जी के पास जाते हैं, रानी जी अब तो मुश्किल है, अब हम लोग मारे वैसे भी जाएंगे, अब हारना हमारा निश्चित है। लेकिन रानी बिल्कुल भी भयभीत नहीं होती है, वो किसी से नहीं बोलती हैं और ना ही किसी सैनिक से बोलती हैं कि आप हमारे साथ लड़ने चलिए। वो किसी से नहीं बोलती आप हमारे साथ लड़ने चलिए या मेरा साथ दीजिए। रानी को भी नहीं, रानी भी सोचती थी अंत तक हमें लड़ते मर जाना है, अकबर के सामने घुटने नहीं टेकने। तो रानी क्या करती है, हाथी पर सवार, इस बार हाथी पर, पिछली बार घोड़े पर सवार होकर निकली थी, इस बार हाथी, हाथी पर सवार होकर के निकल पड़ी और पूरा अपनी वही वर्दी पहन के युद्ध सैनिक के रूप में निकल पड़ी और सबसे पहले काटना स्टार्ट किया, उन स्टार्ट किया मुगलों को। और उनका मुख्य निशाना यानी मेन जो है निशाना किस पे था, तोपचियों को, क्योंकि तोप से दूर से ही हाथी घोड़े को मार सकते थे, तो उन्होंने मेन निशाना बनाया स्टार्ट किया तोपचियों को मारना। रानी ने रानी ने तोपचियों को मार दिया और उनके ये सब देखते हुए कि रानी इतनी वीरता से लड़ रही हैं, तो उनके जितने सैनिक थे रानी के, वो भी पीछे से बहुत ही अपने जोश में निकल पड़ते हैं और पूरा काटना स्टार्ट कर देते हैं मुगलों को। एक थोड़ी ही देर में देखते देखते अकबर की सेना इतनी बार रानी के आधाधुंध काटना शुरू किया, मुगलों को कुछ समझ नहीं आ रहा था। रानी और उनके सैनिकों ने इतनी तेजी से काटना स्टार्ट किया पूरी सेना को, लेकिन मुगलों को कुछ समझ ही नहीं रहा था वो क्या करें क्या ना करें। अंत में फिर से मुगलों की हार हुई और आसिफ खां भाग जाता है। सिर्फ अकबर बहुत ही ज़्यादा शर्मनाक होता है, बहुत ज़्यादा यानी कि शर्मा जाता है कि मैं रानी से इतना ज़्यादा। लेकिन अकबर क्या सोच के आया था, अकबर सोच के आया था इस बार जो है पानीपत के द्वितीय युद्ध, इस युद्ध, द्वितीय युद्ध का हम इतिहास रच देंगे। पानीपत के द्वितीय युद्ध में अकबर ने हेमू को हराया था, तो सोच रहा था जैसे उस युद्ध में मैंने मार काट किया था वैसे ही बिल्कुल सेना को खत्म कर देंगे रानी के। लेकिन ऐसा कुछ नहीं कर पाता है और खुद ही अकबर की सेना हार जाती है।
अकबर की सेना हार जाती है, रानी लोग अब रानी और उनके सैनिक अपने राज्य में आ, आ जाते हैं और स्टार्ट कर देते हैं जश्न मनाना। अब इतनी बड़ी सेना को, अकबर की इतनी बड़ी सेना को हराया है तो वो लोग मनाना स्टार्ट, जश्न मनाना स्टार्ट कर देते हैं। और वही रानी का जश्न चल रहा होता है, उसी बीच क्या करता है, रानी का एक सरदार होता है, रानी का एक सरदार उनके साथ धोखा दे देता है। रानी को हराना मुश्किल ही था, यानी कि मुश्किल ही था, नामुमकिन था रानी को हराना अकबर के लिए। इतनी बड़ी बड़ी सेना को यानी खत्म कर दिया तो अब कैसे कह सकते हैं अकबर कितनी बड़ी सेना ले आता, तब तक वो भी करती, वो भी अपनी शक्ति विस्तार करती। लेकिन रानी दुर्गावती के सरदार, एक सरदार ने ही उन्हें धोखा दिया था। तो उन्होंने धोखा दे करके जितनी भी रानी की युद्ध नीतियां थी, जो भी था, उनके बारे में सारी जानकारी जाकर के आसफ खां को दे देती है। वो सरदार आसिफ खां को दे देता है। आसफ खां तीसरी बार युद्ध करने के लिए आ जाता है रानी दुर्गावती के पास। रानी दुर्गावती के पास आता है, युद्ध लड़ना स्टार्ट करता है। रानी को कुछ समझ नहीं आता, तो रानी उस समय क्योंकि वो तो जश्न मनाने में डूबी है, तो वो उधर से पूरी सेना ले आया, तो उनकी जो है ना सैनिक तैयार, ना उनके जो है हथियार तैयार हैं। फिर वो स्टार्ट कर देते हैं मारना। वो रानी खुद राज वीर नारायण उस समय बड़ा हो चुका होता है, रानी दुर्गावती का बेटा होता है वीर नारायण, थोड़ा बड़ा हो चुका होता है, तो उन सेना की कमान वीर नारायण को देती है रानी, और खुद एक टुकड़ी अपने साथ लेकर के काटना स्टार्ट कर देती है मुगलों को। लेकिन क्या होता है कि उसी बीच क्या होता है कि वीर नारायण जो है गिर जाता है घोड़े से। वीर नारायण घोड़े से गिर जाता है। घोड़े से गिर जाने से फिर रानी के पास उनके सैनिक जाते हैं और बताते हैं, इस बात की खबर देते हैं कि रानी जी आपका बेटा जो है वीर नारायण जो है राजकुमार जी नीचे गिर गए हैं, जिसकी वजह से वो घायल है, जिसकी वजह से वो काफ़ी घायल हो गए हैं। तो रानी रानी दुर्गावती ऐसे शब्द बोलती हैं, यानी कि उस समय ये शब्द सुन करके जो अपनी छाती जो है गर्व से फूल जाती है। रानी ने उस समय क्या कहा कि यह समय पुत्र से मिलने का नहीं है। रानी जी बोलती यह समय पुत्र से मिलने का नहीं है, मैं खुश, मुझे खुशी है, मुझे खुशी है कि मेरे वीर पुत्र ने युद्ध में वीर गति प्राप्त की है, मुझे खुशी है कि मेरे वीर पुत्र ने युद्ध में वीर प्राप्त की है, वीर गति प्राप्त की है, अतः मैं उसे देवलोक में ही मिलूंगी। रानी बोलते, जब उसके सैनिक बोलते हैं कि रानी एक बार तो मिल लीजिए, उनसे आग्रह करते हैं, लेकिन रानी कहती ये समय मेरे पास मिलने का नहीं है, अब हम जो है देवलोक में ही जाकर मिलूंगी उनसे। तो रानी जब अपने बेटे की मौत की खबर सुनती है तो और तेजी से मुगलों को काटना स्टार्ट कर देती हैं। मुगल जो है दुगनी उत्साह से काटना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उसी समय जब रानी मार रही होती है, मुगलों काट रही होती हैं, उस समय क्या होता है कि रानी दो तीर आते हैं, रानी की एक आंख में तीर लग जाता है, एक गर्दन में तीर लग जाता है। रानी गिर जाती है, रानी को लग जाता है कि अब हमारा बचना मुश्किल ही है, यानी कि अब बच मैं बचूंगी ही नहीं। लेकिन रानी जी सोचती है कि रानी जी सोचती है कि दूसरे इन मुगलों के हाथों से मरने से बेहतर है कि मैं जीते जी अपने आप को इन मुगलों के जो है हवाले नहीं सौंपूंगी। वो क्या करती है कि तलवार अपनी उठाती है, अपनी छाती में खुद भोंक लेती हैं। देख रहे हैं रानी जी ने मुगलों को अपने हाथों यानी मुगल उनको मार भी नहीं पाते, खुद ही वो अपने आप मर जाती हैं। रानी की एक तीर आंख में, दूसरा गर्दन में लग गया, फिर खुद ही रानी ने अपनी छाती में तलवार भोंक ली। इस तरह रानी ने, रानी दुर्गावती ने अपनी जीवन लीला समाप्त कर लेती है और रानी ने लगभग सोलह तक, सोलह वर्षों तक शासन किया। गोंडवाना पे लगभग 16 वर्षों तक शासन किया। इस शासन काल के दौरान रानी ने कई मंदिर, कुएं, मठ, धर्मशाला और चे बनवाए, चेरी ताल बनवाए। चेरी ताल जो उन्होंने बनवाया है वो अपनी दासी चेरी के नाम पर बनवाया है। और रानी ताल, रानी ताल जो रानी दुर्गावती ने बनवाया है वो अपने नाम पर बनवाया है, रानी दुर्गावती के नाम पर। आधार ताल बनवाया है, ये अपने दीवान या मंत्री के नाम पर बनवाया है, आधार सिंह के नाम पर बनवाया है। तो इस प्रकार रानी दुर्गावती का हम लोगों ने पूरे यानी कि उसके चैप्टर के बारे में पढ़ा। और रानी दुर्गावती की जो है मृत्यु 24 जून पंद्रह सौ चौंसठ में होती है। पंद्रह जून, चौबीस जून पंद्रह सौ चौंसठ में होती है। पंद्रह सौ चौंसठ पर अकबर की गोंडवाना पर विजय हो जाती है। अकबर गोंडवाना का जो है शासक बन जाता है। और 24 जून को रानी दुर्गावती के साहस पराक्रम को देख करके 24 जून को बलिदान, 24 जून को बलिदान दिवस के रूप में मनाया जाता है। 24 जून को बलिदान दिवस के रूप में मनाया जाता है, जिससे अब आप खुद ही पता लगा लें, यानी आप, आपने इतना पढ़ा तो आपको पता लग रहा होगा कि अकबर के, अकबर महान हुआ या दुर्गावती, रानी दुर्गावती। रानी दुर्गावती को सब लोग उनके बारे में छिपा देते हैं, अकबर की जो है बढ़ाइयाँ लड़ाइयाँ बढ़ा चढ़ा कर बताते हैं, ठीक है। तो अकबर भी नहीं जीतता यार किसी, अकबर को जिताने में सबसे ज़्यादा जो है महत्वपूर्ण योगदान दिया वो मान सिंह दिया। अगर अपने इंडिया के ही लोग ना मिलते तो अकबर इतनी लड़ाइयाँ जीत नहीं पा, जीत पाता। मान सिंह की वजह से अकबर इतनी लड़ाइयाँ जीतता है। तो रानी दुर्गावती आप देख रहे हैं दो दो बार आसफ खां को भगाया और इतनी बड़ी सेना को हरा दिया, आप देख रहे हैं। तो यहाँ से पता चल जाता है अकबर महान या रानी दुर्गावती महान, ठीक है। तो अगला वीडियो हम लोग और आगे लड़ाइयाँ जो है हम लोग पढ़ेंगे, जो अकबर की आगे लड़ाइयों के बारे में पढ़ेंगे जो भी आगे आने वाली हैं। और जो है हमारे वीडियो को अंत तक देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.